हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार। 20 January 2022 के इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू के कंपेरेटिव एक स्टडी है जिसके अंदर हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। अक्सर UPSC एस्पिरेंट में कंफ्यूजन रहता है कि इंडियन एक्सप्रेस या द हिंदू, दोनों के बीच में क्या मेजर डिफरेंस है और इंडियन एक्सप्रेस द हिंदू से किस पर्सपेक्टिव में आपको बेटर क्वालिटी में नजर आएगा। अगर आप चाहेंगे, अगर आपकी रिकमेंडेशन होगी, आपकी सजेशन होगी, तो हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं कल यानी 21 January 2022 से। लेकिन मैं आज आपको 20 जनवरी के आपने द हिंदू पढ़ लिया होगा, द हिंदू के बाद इंडियन एक्सप्रेस में आपको थोड़ा सा डिफरेंस आपको बताता हूँ कि दोनों में मेन डिफरेंस क्या है। फ्रंट पेज पे मोस्टली जो सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड है, यहाँ पर भी आप देखेंगे कि जो कोविड नाइन्टीन एक्स ग्रेशिया नंबर को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक कंसर्न है। एक्स ग्रेशिया का मतलब है कोविड नाइन्टीन की वजह से जिस जिन लोगों की डेथ हुई थी उन लोगों को पचास हज़ार का जो कंपनसेशन करना था, उसमें कुछ स्टेट जो है वो सही से प्रोसीजर नहीं कर रहे हैं या उनकी जो रवैया वो काफ़ी ढीला ढाला, उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई हम अब इस पूरे सिनेरियो को खुद जो है इसको नज़र रखेंगे, इसमें डायरेक्ट करेंगे। इसके अलावा ये जो टॉपिक है द हिंदू के अंदर आज डिटेल में डिस्कशन नहीं किया गया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे यूनाइटेड स्टेट की एविएशन सेक्टर जो है, यूएस के अंदर फाइव जी रोल आउट होगा, उसको लेकर वहाँ पर डर है। हालांकि अब ये इशू जो है सॉर्ट आउट हो चुका है क्योंकि जो प्लानिंग थी रोल आउट की वो डेफर कर दी गई है और वहाँ पर कई सारी फ़्लाइट्स कैंसिल करेगी, इसमें एयर इंडिया की फ़्लाइट्स भी कैंसिल करेगी। इसमें दिक्कत क्या है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, यूनाइटेड स्टेट जो है वो बेसिकली अपने यहाँ पर फाइव जी को लॉन्च कर रहा है और फाइव जी को लॉन्च करने के बाद जो यहाँ का फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन है ये बोल रहा है कि भाई इससे एविएशन सेक्टर को दिक्कत होगा या फ्लाइट्स को अल्टीमीटर को लेकर या एक तरीके से हाइट को अंडरस्टैंड करने को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आपने जिस फ्रिक्वेंसी पर परमिशन दिया है 4.2 4.4 गीगाहर्ट्ज़ में, तो ये एक बड़ा सीरियस इश्यूज है, ठीक है। और भारत की भी आठ फ्लाइट जो है एयर इंडिया की कैंसिल हुई। अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि क्योंकि ये 4.2 4.4 जो है सी बैंड में आएगा, यहाँ पर सवाल ये आता है कि अगर फाइव जी इतनी बड़ी प्रॉब्लम है तो साउथ कोरिया यूरोपियन कंट्री में कैसे रोल आउट हो रहा है, तो उसके बीच में भी डिफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं कि दोनों में अंतर है। साउथ कोरिया या यूरोप के अंदर जो फ्रिक्वेंसीज लॉन्च करी गई है वो बिलो फोर है, ठीक है। यहाँ पर 4.2 से 4.4 गीगाहर्ट्ज़ है। जितनी हाई फ्रिक्वेंसी होगी स्पीड भी उतनी हाई होगी। और इस चीज़ को लेकर दोनों के बीच में, वहाँ की कंपनीज़ के बीच में जो A T and T and Verizon करके है और दूसरी वहाँ का जो फेडरल एविएशन है उनके बीच में कंसर्न है कि इसको रोल आउट नहीं करना चाहिए। तो फाइव जी टेलीकम्युनिकेशन क्या एविएशन सेक्टर पर इम्पैक्ट करेगा, इसको लेकर ये टॉपिक डिस्कस किया गया।
इसके अलावा मैं आज ब्रीफ में आपको बता रहा हूँ कि डिफरेंस क्या है बेसिकली। इसके अलावा अगर आप एंड में जाएंगे, इसमें बिल्कुल फ्रंट पेज के अगर नीचे चले जाते हैं तो एक टॉपिक आता है, यहाँ पर मेंशन किया गया जो अलग है, जो द हिंदू में मेंशन नहीं था, लेकिन यहाँ पर इसमें डिटेल से मेंशन किया गया है। Centre to rank state on faster green notes fewer detail sought. यहाँ पर मेंशन किया गया है कि union ministry of environment forest and climate change जो है वो चाहती है कि इंसेंटिव लिए जाए स्टेट की फ्रिक्वेंसी में, और जो एक तरीके से कितनी फास्टली ग्रीन नोट्स यानी एक तरीके से परमिशन देगी उसको लेकर डिबेट है। सेंटर और स्टेट को के रिलेशन को लेकर अक्सर डिबेट होती है और उसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर भी डिबेट है कि जो state environment impact assessment authority है क्या प्रोजेक्ट को क्लियर करेगी शॉर्टेस्ट पीरियड में, और अगर यहाँ पर union ministry of environment forest and climate change involve होगा तो इसका मतलब ये है कि जो सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के जो इश्यूज हैं आने वाले टाइम में और ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। जनरली स्टेट अथॉरिटी जो है बहुत सारी environmental impact assessment, environmental impact assessment का मतलब होता है कि किसी भी प्रोजेक्ट का एनवायरनमेंट पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा उसको असेसमेंट करना, उसकी जांच परख करना, ठीक है, ये एक इसका होता है। एक कैटेगरी के प्रोजेक्ट को जनरली सेंट्रल गवर्नमेंट क्लियर करती है, जैसे हाईवे होता है। बाकी जिसमें आप देखेंगे माइनिंग है, थर्मल प्लांट है, रिवर वैली है या इंफ्रा प्रोजेक्ट है, इनको स्टेट गवर्नमेंट जो है उसको अपनी बॉडी के अंडर या एक तरीके से उसको रिव्यू करती है और इनको असेस करती है और उसके बाद जो है परमिशन इसके बारे में देती है। तो ये न्यूज़ जो है आपको as compare to the Hindu आपको डिफरेंट नज़र आएगी। इसके अलावा अगर आप देखते हैं इसमें और इंडियन द हिंदू में थोड़ा डिफरेंस कहाँ पर देखने को मिलेगा, फर्स्ट पेज के बाद जो द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस में बिल्कुल आपको ज़मीन आसमान का अंतर नजर आएगा। बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट आती है इंडियन एक्सप्रेस में, ये थोड़ी सी इसकी एक दिक्कत आती है। यहाँ पर आप देखेंगे बल्क में आपको एडवर्टाइजमेंट, पॉलिटिकल न्यूज़ ये वो देखने को मिलेगी, ठीक है। ये द हिंदू में भी आती है बट इसमें कुछ ज़्यादा ही आती है। इसके बाद यहाँ पर इलेक्शन के बारे में दिया गया डिसीजन को लेकर ये पर्टिकुलर पेज है। द हिंदू में भी पेज नंबर 9 इसको लेकर आता है। इसके बाद पेज नंबर 7 में दो वर्ड मेंशन किए गए हैं, ध्यान रखिए, गवर्नमेंट और एक है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स वाले को आप कट कर दीजिए, इसको डिलीट कर दीजिए। अब बात करेंगे गवर्नमेंट, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर मेंशन किया गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो है एक वर्चुअल समिट को होस्ट करेंगे सेंट्रल एशियन लीडर्स के साथ ऑन January 27। आपको पता होगा, मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, मैंने द हिंदू के अंदर भी बताया था, अभी भी मैं थोड़ा सा ब्रीफिंग कर रहा हूँ। आपको पता होगा इस बार 26 January 2022 के अंदर 5 सेंट्रल एशियन कंट्री के जो हेड है, जिसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और एक और कंट्री रह गई है जिसका नाम होगा उज़्बेकिस्तान, ठीक है। ये इन कंट्री के हेड ऑफ द स्टेट जो है भारत में रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर चीफ गेस्ट की तरह आने वाले थे, लेकिन दिक्कत ये हो गई है कि देश के अंदर कोविड नाइन्टीन केसेज अगर आप आज देख रहे हैं 20 जनवरी को, ये केसेस थ्री लाख क्रॉस कर चुके हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में इस सेलिब्रेशन को काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है। केवल फाइव थाउजेंड के आसपास डिग्नेटरीज इसके अंदर शामिल होंगे, वो भी जो फॉरेन डिग्नेटरीज है या गवर्नमेंट के स्टाफ हो वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। और अब जो इन कंट्रीज़ के जो प्रेसिडेंट्स हैं या इनके हेड ऑफ द स्टेट है, इनके साथ वर्चुअल जो है सबमिट होगी भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब की। और ये रीजन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने बताया कई बार कि सेंट्रल एशिया हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और सेंट्रल एशिया की अगर हम बात करते हैं, इससे पहले आपको याद होगा 2014 में जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने शपथ ली थी तब आ, सारे कंट्री के लीडर्स को बुलाया गया था। 2019 में बिम्स्टेक कंट्रीज़ के लीडर को बुलाया गया था। और एक बार हमारे यहाँ पर रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन पर आसियान कंट्री के हेड ऑफ द स्टेट भी पार्टिसिपेट कर चुके हैं। इसका मतलब ये है कि भारत की डिप्लोमेसी में इस तरह की चीज़ें, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के हेड सारे कंट्रीज़ को बुलाना, ये एक तरीके से डिप्लोमेसी में या सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ तक जो हमारी एक्सेस है उसको बढ़ाने को लेकर हमारी प्लानिंग, ये गेम चेंजर हो सकती है। क्योंकि इन रीजन के अंदर जो सेंट्रल एशियन कंट्री है ये नेचुरल गैस के लिए एक इम्पॉर्टेंट सोर्स है। हालांकि अभी कजाकिस्तान के अंदर एक दिक्कत हो गई थी, कजाकिस्तान के अंदर फ्यूल के प्राइस जो है इंक्रीज हो गए थे, जिसकी वजह से वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा विरोध हो रहा था। और एक सी एस टी ओ करके एक ऑर्गेनाइजेशन न्यूज़ में आया, एक अलायंस है बेसिकली, मिलिट्री अलायंस बोल सकते हैं आप, या एक तरीके से रशिया और उसके फॉर्मर अलायंस जो यूएसएसआर के अंडर थे उनके बीच में। इसका मेन मकसद क्या है कि अगर इन एरियाज़ के अंदर डिस्टर्बेंस होती है तो फोर्स जो बुलाई जा सकती है, तो रशियन ट्रूप जो है कजाकिस्तान के अंदर एंटर करते हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगी। इन सारी चीज़ों को मैं डिटेल से बताऊंगा फिर कभी, क्योंकि द हिंदू जो रेगुलर देखते हैं उनको पता ही है मैं इनके बारे में बहुत ही डिटेल से डिस्कस करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कुछ छोटी छोटी न्यूज़ आपको नज़र आएगी, वो ये है, यहाँ पर आप देखेंगे कि असम और मेघालय के सीएम की बातचीत होती है, डिस्कशन होती है और एक तरीके से बाउंड्री डिस्प्यूट जो है वो सॉर्ट आउट करने को लेकर जो है वो एक तरीके से लगभग लगभग फाइनल चीज़ें हो चुकी है। असम वो स्टेट है नॉर्थ ईस्ट का जिसकी बाउंड्री लगभग नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से जो है मैच लगती है, क्योंकि इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन थोड़ी यूनिक सी है। दूसरा, जितनी बाउंड्री लगती है उतना ही डिस्प्यूट भी अलग अलग स्टेट के साथ है। उसी कॉन्टेक्स्ट में मेघालय के साथ जो इश्यूज है असम और मेघालय के बॉर्डर को लेकर, उसको सॉल्यूशन करने को लेकर यूनियन होम मिनिस्टर साहब से इनकी बातचीत होगी और कंसर्न कंसर्न जो है वो कहीं ना कहीं या इसको लेकर जो इश्यूज है वो सॉर्ट आउट करने को लेकर काम करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे सरस्वती रिवर को लेकर हरियाणा और हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है साइन हुआ है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सरस्वती रिवर को एंशियंट हिस्ट्री के अंदर या हमारे लिए एक पवित्र नदी की तरह कंसिडर किया जाता है और इसको लेकर हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से या सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इस तरह के कमीशंस बनाए गए या इसको फिर से जो है इसका पुनरुद्धार करना, उसको लेकर लगातार फंक्शन किया जा रहा है। ये सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगी। इस तरह की छोटी छोटी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो काफ़ी अहम होती है UPSC सीएससी 2022, 23 और 24 के लिए, राइट। इसके अलावा यहाँ पर एक और न्यूज़ आती है, बहुत ही छोटी सी लेकिन इंपॉर्टेंट है। Supreme Court to Maharashtra submit OBC data to commission. देखिए देश के अलग अलग राज्यों के अंदर, केवल महाराष्ट्र की बात नहीं है, महाराष्ट्र, उड़ीसा और मैं आपको हरियाणा के बारे में डिस्कशन करूंगा। इन्होंने क्या किया कि अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए रिजर्वेशन का प्रोविजन कर दिया पंचायती राज राज एक्ट के अंदर। और पंचायती राज का कि अगर आप पढ़ेंगे ध्यान से 73 और 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, इनके अंदर मेंशन है दो वर्ड, एक है कंपलसरी, एक है वॉलंटरली, ठीक है। तो ओबीसी को रिजर्वेशन देने को लेकर वॉलंटरली जो है आप कर सकते हैं, लेकिन महाराष्ट्र में ओबीसी कोटा को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट है। डिबेट इसलिए है, सुप्रीम कोर्ट ये बोल रही है कि भाई आप ओबीसी कोटा लागू करो, वो आप कर सकते हैं as per the act, but उसको लेकर आपको डेटा जो है सबमिट करना पड़ेगा, आपको डेटा जो उसके लिए रिक्वायरमेंट होगी। और डेटा को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट है और कई बार इस चीज़ को लेकर भी डिबेट होता है कि क्या देश के अंदर कास्ट के बेसिस पर सेंसस होनी चाहिए, जनगणना होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके बाद जो एडिटोरियल वाला पेज है ये भी अच्छा खासा माना जाता है कि एक अलग पर्सपेक्टिव में एडिटोरियल को ये लिखता है और वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। हालांकि थोड़ा पॉलिटिकल लेवल पर एडिटोरियल्स आपको नज़र आएंगे, लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग एडिटोरियल भी, जैसे देवास एंट्रिक्स का जो एडिटोरियल दिया गया है ये एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है UPSC सीएससी 2020, 22, 23 उस पर्सपेक्टिव से भी। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम देखते हैं आ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे यंग एंड जॉबलेस कर को दिया गया, जैसे वरुण गांधी साहब का आर्टिकल है। वरुण गांधी एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखते हैं और द हिंदू के अंदर भी आते हैं, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर भी इनके एडिटोरियल आपको देखने को मिलेंगे। इस तरह के एडिटोरियल आप ज़रूर पढ़िए एक ऑब्जर्वेशन बनाने के पर्सपेक्टिव से। यहाँ पर कंपेयर किया गया है इंडिया और चाइना की जीडीपी की ग्रोथ, इंपोर्ट और एक तरीके से मेनली यहाँ पर जो मेन चीज़ डिस्कस करी गई है वो ये दोनों के बीच में एक तरीके से एसीज को लेकर क्या रिक्वायरमेंट्स है और किस तरीके से जीडीपी पर इम्पैक्ट कर सकती है उसको लेकर बात कर रहा है। लेकिन ये जो एडिटोरियल है ये मैं मस्ट कहूँगा कि दो एडिटोरियल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, ये एडिटोरियल भी इंपॉर्टेंट हो सकता है सैनिटेशन रियलिटी चेक, लेकिन इसको स्टोरी टाइप में पढ़ सकते हैं क्योंकि हेल्थ को लेकर डेली बेसिस पर आपको एडिटोरियल देखने को मिलेंगे या एक दिन छोड़कर एक दिन आपको एडिटोरियल देखने को मिलते हैं। वर्ल्ड अफेयर में अगर बात करें तो ये पेज काफ़ी अच्छा माना जाता है इंडियन एक्सप्रेस का। हालांकि यहाँ पर स्पेसिफिक आज कोई न्यूज़ पर्टिकुलर नहीं है, जैसे इंडिया टेररिज्म को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता है, काउंटर टेररिज्म को लेकर। अलकायदा का लिंक है पाकिस्तान बेस्ड टेरर ग्रुप से, वो इसके बारे में लगातार बताया गया, वो सारी चीज़ें यहाँ पर भी मेंशन किया गया है। 36 चाइनीज़ विक्टिम को जो है पे करेगा पाकिस्तान, जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के अंदर उन पर टेरर अटैक हुआ था, ये सारी चीज़ें आपको नज़र आती है। लेकिन इंडियन एक्सप्रेस एक पेज में द हिंदू से आगे है। हालांकि द हिंदू उसको कंपेयर करता, कोशिश करता है संडे को एफ ए क्यू जो आता है फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन उसमें मैच करने को लेकर, क्योंकि वो सेम होता है। लेकिन ये जो है एक्सप्रेस जो है या एक्सप्लेन पेज, ये कई बार यानी लगभग लगभग डेली के आसपास आपको देखने को मिलेगा। और एक्सप्लेन पेज, ये वाला पेज अगर आप इंडियन एक्सप्रेस को पूरा छोड़ देंगे, लेकिन अगर आप केवल एक्सप्लेन पेज को पढ़ रहे हैं तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे मैरिटल रेप को लेकर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर किए गए, डिस्कशन किया गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा global toll of bacterial resistance of true drugs, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एडिटोरियल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Houthi and the war in Yemen, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हाउती मैंने बताया था कि यमन में जो इस टाइम पे सिविल वॉर इस तरह की क्राइसिस देखने को मिलते हैं, हाउती वो रेबल है जो सऊदी, यूएई और इससे के अलावा यूएस, यूके, फ्रांस, इनके अलायंस को जो है कहीं ना कहीं काउंटर कर रहे हैं। हाउती को इनडायरेक्टली बैक करता है कौन? ईरान। और इसके पीछे आप देखेंगे इस्लामिक फेथ में जो शिया और सुन्नी इस तरह के फ्रैक्शंस हैं जो अलग तरीके से बिलीव करते हैं, और उनके बीच में भी इनडायरेक्टली आपको देखने को मिलेगा। अगर ईरान बैक कर रहा है तो शिया और सुन्नी का एक कंसेप्ट जो होता है वो भी यहाँ पर आपको यमन के अंदर देखना पड़ेगा। लेकिन इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में जो एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी वो ये, यमन वो कंट्री है जहाँ पर वर्स्ट ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस देखने को मिलता है। इन सब का रिजल्ट क्या है, यमन के जो सामान्य नागरिक है वो फेस कर रहे हैं और उनके लिए सीरियस कंसर्न इस पूरे रीजन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके बाद अगर आप देखेंगे एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट एंड एडवर्टाइजमेंट, इसको छोड़ दीजिए, आपको क्रॉस करना पड़ेगा। इकोनॉमी में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आती कभी-कभी, आज जैसे पर्टिकुलर कोई स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों अपनी जगह सही हैं। द हिंदू कई बार इंडियन एक्सप्रेस से डेफिनेटली अगर आप दोनों कंपेयर करेंगे तो द हिंदू बेटर कंडीशन में है, बट अगर आप कुछ पर्सपेक्टिव में जैसे एक्सप्लेन्ड वाला पेज, हालांकि एफ ए क्यू जो आता है संडे को द हिंदू में वो इक्विवेलेंट ही है एक्सप्लेन्ड के, ठीक है, लेकिन एक्सप्लेन्ड वाला पेज हो गया, इकोनॉमी का और वर्ल्ड अफेयर का कुछ पेजेस जो है ये आपको पैरेलल नज़र आते हैं, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो है देखने को मिलेगी। तो इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू के अंदर ये एक मेजर सा आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। तो इस वीडियो के एंड में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।